श्रीन आज्ये गुरुजी को अलग आदेश, मां भगवती को अलग आदेश, रांची वाले भहरब बाबा को अलग आदेश आज की जो ये कथा है, ये जीवन एक्साउसिजम का केस है जो मैंने देखा है और ये उस जमाने की बात है, जब आप हम सब का परिवार टीवी खोल करके बैठ जाता था, एक सीरियल आता था उस समय, रास पिछले जनम का, जिसमें लोगों को हिपनोटाइज करके आकाशिक ल पिछले जनम में उन्होंने ऐसा क्या क्या, तो किसी का पैर कटा हुआ है, वो लिलीपुट बन गया, कोई अगोरी था पिछले जनम में, इस जनम में भोजपूरी आक्टर बन गया, मतलब इस तर का वो कारिक्रम था, और उससे पूरा भारत इंस्पायर था, सब को करवाना यह जो भी था, और यह उस कालखंड की कहानी है, जब मैं तंत्र के अलावा एक अल्टरनेट प्रैक्टिस करता था, यह प्रैक्टिस था, क्रिस्टल हीडिंग का, कई बार आप लोगों को मैंने बताया है, कि क्रिस्टल में एक ऐसे शक्ति होती है, कि उसमें जो एनर्जी है, वो आपकी यूनिलाटरल फ्लो करती है, मतलब एक दिशा में ही वो एनर्जी जाईगी, तो अगर आपको पता है वो प्रक्रिया जिसमें कि आप उर्जा को अपने शरीन में समाहित करके किसी और के शरीन में भेज सकते हैं, तो क्रिस्टल आपके लिए बड़े काम का चीज है, उस समय अगोर तंतरा से नहीं था, मेरे तंतर के बारे में लोग जानते नहीं थे, लेकिन जानते थे कि ये जानकार है, ये सब चीजों पर रिसर्ज करता है, एक हमारा वेबसेट हुआ करता था, भी भी हुआ करता है, उसके माध्यम से लोग जुड़ते थे, मैं दिल्ली में एक आश्रम में रुका हुआ था, और मेरे पास एक परिवार का फोन आया, परिवार का फोन आया, इसलिए बोल रहा हूं क्यूंकि उसमें महिला पर प्रेत आता था, और उसका जो पती था, उससे परिशान था, तो मैंने दोनों से बात की, मैंने उसके पत्ती को समझाया, फोन पर ही कि देखो, प्रेट जैसी चीजें होती नहीं है और लास्ट कभी ऐसा हुआ हो कि किसी पर प्रेट सवार हुआ हो ये 1934 की आखरी घटना है जो लोग जानते हैं उसके बाद कभी प्रेट किसी पर सवार हुआ हो ऐसा नहीं है मैंने उसको बोला कि आप साइक्याटरिस्ट के पास जाओ शायद आपको कुछ लाब मिले लेकिन उन्होंने बड़ा इंसिस्ट के है कि नहीं आपको एक बार देखना चाहिए अभी क्या है कि आप किसी को कित्ता भी समझा ले लेकिन जिसके घर में प्रेदबादा होगी जिसके घर में सर्फ यह डर भी हो कि उसके घर में भूत है वो समझने से नहीं समझेगा वो तभी समझेगा जब वो आपके सामने बैठेगा और उसको एक ऐसा आदमी चाहिए था जो उसको लगे कि हाँ ये मास्टर है ये सामने से देखकर मुकर जाए और हमने उनको बुलाया आश्रम में और वो अरत बैटी हमारे सामने और उन्होंने बुला कि मेरे दिमाग में एक्जाक नहीं पांच छे आवाजे आती हैं जो मुझे कुछ करने से मना करती हैं जो मुझे कुछ कहने से मना करती हैं जो मुझे कुछ ऐसे कृत करवाती हैं जो मुझे नहीं करना चाहिए जैसे जैसे उस महिला से बात कर रहा था, ये मेरे दिमाग में पुक्ता होता जा रहा था कि ये पक्का एक psychological disorder है, चाहे तो इसको inferiority complex है, इसको घरवाल attention नहीं दे रहे हैं या कोई ऐसा काम है ये नहीं करना चाहती है, इसलिए ये भाग रहे हैं कि देखो क्या होता है, जब आप अध्यात्मिक नहीं होते हैं और जादे पढ़े लिखे होते हैं तो आप किसी भी situation को उस किताब में बांधना चाहते हैं कि इस logic में ये situation set कर रहा है, तो यही सत्य है, सत्य क्या है ये जानने की कोशिश नहीं करते हैं बस set करना चाहिए logic पर, मैं वही बैठके कर रहा था, उससे बात करते करते हैं, मैं अपने copy पर notes बना रहा था और मैंने बोला कि ऐसा होता नहीं है आप जो बोल रही है, multiple possession का case ऐसा भी कुछ नहीं होता है, अब मेरे होश उड़ने वाले थे थोड़ी दे रहा है, तो जब आप research करोगे तो आप लोगों को trigger करने सिखाया जाता है, trigger करने का मतलब होता कि कि किसी को गुस्सा दिलाना, जैसे आप किसी भुधाय स्थान पर ग है, मतलब excited हो जाए, और बिल्कुल वैसा हुआ, और फिर उसके चेहरे पे बिल्कुल शान्त भाव आ गया, बिल्कुल आराम से वो बैटके मुझे देख रही है, मुस्कुरा रही है, मैं कुछ भी बोल रहा हूँ, वो कोई response नहीं दे रही है, फिर ओपनिंग हुआ, पहली आवास थोड़ी हटी हुई, और उड़िया थे, बंगाली में बोलना उसने शुरू किया, तो थोड़ा बहुत बंगाली मुझे आता है, जारकर्ण, बार्डरिंग एरिया का हूँ तो, तो पहली जो थी, वो उसने खुद को विद्वा बताया कि मैं विद्वा हूँ, और मैं इसके साथ पिछले जनम से हूँ, जैसे मैंने पिछला जनम सुना ना, मैं समझ गया कि ये फिर वही पिक्चर की कहानी है, जो सीरियल लोग देखते हैं, इसके बाद एक बच्चे की तरह वो बात करे, और बोले कि मैं इसका बेटा हूँ, मै पाहिस था, छोटा था, इसके मृत्य हो गई, उसके बाद मैं इससे मिल नहीं पाया, अभी बहुत हाल में ये मुझसे मिलने आई तो मैं इसके साथ हो गया हूँ, और तीन भूली भट की आत्मा हैं, जिसको इससे कोई मतलब नहीं था, लेकिन उनको एक रास्ता दिखा, कि शायद अब यही मुक्ती का मार्ग है और इसके साथ वो चल दी है, मुझे समझ में नहीं आ रहा था, यह चल क्या रहा है, मैंने ऐसे लोगों को देखा था, जिनके आग का रंग बदल जाता है, तो आग का रंग बदलना आप लोगों ने टीवी में देखा होगा, लेकिन यह भी एक psychological phenomenon होता है, जिसमें आग बदलता है, अभी देखो अभी क्या है इसमें, पढ़ा लिखा हूं तो पढ़े लिखे की कसावटी पर आपको बता रहा हूं, लेकिन इसी का एक supernatural version भी होता है, paranormal version भी होता है, ऐसे लोगों को देखा था जिसके आवाजे बदल जाती है, ऐसे लोगों को देखा था, जो पांच-दस लोगों का ऐसे पटक देते हैं, ऐसे लोगों को देखा था, जो दिवाल पर चढ़ने की कोशिश करता है, लेकिन ये बिल्कुल नया था, ये फिल्मी था, ये पांच-छे आवाजों में बात कर रही थी, पांच-छे tonality में बात कर रही थी, ये कभी बिल्कुल बंगाली विद्वा की तरह बात करें मुझसर, कभी बिल्कुल छोटे बच्चे की तरह बात करें मुझसर, वो बताए कि ऐसा है कि ये तो मेरी मा है, मैं तो इसका शरी नहीं छोड़ने वाला, कोई बताए कि अरे मैं तो अपने घर के बाहर ब जुक है कि थिकी तो बात होगई यहां से जाओ ये गरीब एक घंटे ये पूरा जो काहनी है ये चला उसके बाद फिर बात शुरू हुई तो उसके husband ने मुझे बोला कि आप तो certified hypnotist भी है तो बुला आप इसको hypnotist करके ठीक कर सकते हो क्या इसको हम हम ऐसा कुछ प्रक्रिया में ले गए थे जो मैं आपको बता नहीं सकता हूं तो मैंने बुला जब आप पूरी बात नहीं बताओगे तो होगा नहीं और तब तक यह और फिर अपना जूमना मुमना इसने शुरू कर दिया तो मैं समझ गया कि अभी फिर यह अपना नटक शुरू करेगी कभी बच्चे के आवाज में कभी बुड़ी के आवाज में कभी किसी के आवाज में कभी किसी के आवाज में तो उस समय सुरत ने बोला कि यह आई थी हमें लेन तो मेरा दिमाज थोड़ा एक मिनिट के लिए सुन हो गया मुझे ऐसा लगा कि जरूर ये महिंगला किसी न किसी तांत्रिक प्रक्रिया का भाग रही है और ये प्रेट सिद्धी वाला चक्कर है मैंने सोच लिया कि इसको जल्द से जल्द मतलब साश्टांग प्रणाम करूं दंडवत करूं और भेज दूं मैंने बोला मैं आपके औरा का क्लेरिंग कर देता हूं ठीक है अगर कुछ आपके शरीर में लैच होगा तो वो चला जाएगा लेकिन वो ना मानने वाली थी ना उसका पती उसके पती को लग रहा था कि नहीं ये आदमी गलत है जिसके पास ह ये पॉली का कर्या प्ली हमाता है ऑइ तो उसने बोले कि आपके वेबसेट पी लिखा आप अप्नेसिस करते हो आप खेंशिंग करते हो फिर आप क्यूंक अपक्यूंकर पा रहे है तो और समझ क्यूंध पारे है मने बोले मैं मामला समझ रहा ऑं ये मामला प्यूर सॉकsweise को है अगर आप यह बताना चाहरा हैं कि एक अन्तरिक सिधी हमे थी और इनके पास परेत थी तो मैं अनके सब बतों को कर दो है कर दो कोई आए अनके साथ हुई यह था जो उन्होंने बाद में बताया की यह है पास्ट लाइफ रिक्र pills करा कि आए ती क्यूंकि इनको अपने बु सब पिश्वास करने लगते हैं तो उस समय कि बड़ी हीट कॉमेडि टी ती और उचिक हो गई थी पास्ट लाइफ रिग्रेशन पर इसके साथ तो इनका ऐसा मंताविय था कि यह वारत जब past life regression में गई और past life regression में जिन जिन characters के बारे में इसने देखा वो सब इसके साथ आ गए क्योंकि इसका औरा बहुत कमजोर था मैं मन में मुसकाया मुसकाने के पीछे कारण ये था कि बहुत सारा trade secret होता है जो मैं अभी आपको भी नहीं बताऊंगा तो ये past life regression में आत्माओ का आना ये जो था ये logic समझ के परे था फिर उन्होंने उस वेक्ती से बात करे जिसने इनका past life regression कराया था तो उसने बोला कि normal neurolinguistic programming से इनको हमने induce किया था लेकिन ये hypnosis में नहीं गई थी ये कुछ और ही मतलब एक दूसरे लेवल पर खेल रही थी और हर बार इनके साथ ऐसा लग रहा था कि ये पॉसर्ज में अगर कोई past life regression में जाता वो नॉर्मल जैसे एक आदमी तांडम मचाया था कि ये बार बार possess हो रही थी अब कहानी थोड़ी थोड़ी समझ में आने लगी कि इसके साथ हुआ क्या है कई बार क्या होता है इस औरत का और भी spiritual background रहा था तो ये कुछ ना कुछ spiritual practices करते रहती थी और जब आप spiritual practices जादा करते होना तो आपका भले चक्र जागरित हो जाए आपका भले नेत्र खुल जाए आपका भले शील्ड खुल जाए आप हो सकता है अगले दूसरे dimensions को देखने लगो लेकिन इससे कहीं भी तैन नहीं होता है कि आप उसको सम्हाल लोगे तो इनकी कहानी ये थी कि ये एक बहुत ही भारत के प्रभावशाली गुरू के जो बड़ा लाखो लोगों की जो दिख्षा होती है उस दिख्षा में जाने के बाद इन्होंने कुछ-कुछ ध्यान योग किया था और ध्यान योग में इनका जो अपना शील्ड था इनका जो अपना औरा था उसके उड़ गयते चीथड़े और जब इनको इंड्यूस कराया गया हिपनोसिस में तो ये सीधे संपर्क में आ गई जो आसपास की आत्माई थे उससे और उन्होंने इनके औरा को कबजा कर लिय जब इतना समझ में आया देखो प्रेट शरीन में प्रवेश करता है भूत सिर्फ आपको इंफ्लूएंस करता है इनके साथ हुआ ये कि ये किसी और के अधिकार छेत्र में प्रवेश कर गई मतलब किसी और दुनिया में प्रवेश कर गई उस इंडक्शन के माध्यम से और इनको खुद को बचाना नहीं आता था तो ये जो प्रेट थे या ये जो भूत थे आप इनको किसी भी नाम से बोलो इन्होंने इनको जक्रा कि इसके माध्यम से ये पास कर जाएंगे ये जो भी योनी में जीवित है और उसके बाद इनको तरीके-तरीके से तंग करने लग इनके औरा को क्लीन किया इनका बंधन किया और फिर इनको छोड़ दिया उस दिन के बाद कभी भी ये संपर्क में नहीं आए एक बार बहुत बाद में आये थे इन्होंने बोला अब पुरानी समस्या सब ठीक हो गई है बस थोड़ा धनका अबावे तो उसके लिए कुछ कर करते हैं तो आप अपने अधिकार छेत्र को अपने शरीर के अधिकार छेत्र को अपने मन के अधिकार छेत्र को अपने प्राण के अधिकार छेत्र को अपने चक्रों के अधिकार छेत्र को अपने कोशों के अधिकार छेत्र का आप उलंगन करते हैं और तब आप एक ऐसी द आपको वहाँ पर प्रवेश मिले, पहला विश है, दूसरा विश है, कि अगर आप वहाँ जाते हैं, वहाँ किसी भी तरीकी की कोई घटना दुर घटना होती है, तो उसको सम्हालने के लिए आप सक्चम होने चाहिए, या जो आपको उस दुनिया में ले जा रहा है, वो चम होना जाहिए, तीसरा और बहुत ज़रुरी बात, अगर ये दोनों चीज आपके साथ नहीं है, तो आप समझ लीजे, कि आप वहाँ से सिर्फ जूट, क्या जूट, फिर से सुनिये, सिर्फ जूट, और परेशानी लेके लोटेंगे, आज के लिए इतना ही, जिनको परेशानी परेशानी साथ नहीं होती है, तो हम कराते है, तीन महीने काल है, 94311-888585, इस नमर पर अप समपर कर सकते हैं, हमारा वेबसाइट है www.a.portandres.com, डारेक्ट बात करनें के लिए कि कॉल मीफॉर, एप पर लॉग इन करिए, उस पे रूद्रनाद.cm4 सर्च करेंगे तो आपको मेरा प्रोफाइन मिलेगा आज के लिए नहीं भागवान भैरा को आप सभी के रक्षा करें आपको सुथ पुद्धित है ऐसी मेरी कामना है आप सभी को आदेश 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 अलाग आदेश